कि हलो गाइज आप रिकी एडर मॉस्ट वेलकम तो और यूट्यूब चैनल निर्मला निर्वान क्लासिस मॉडर्न इंडिया चल रहा है और इसमें जो टॉपिक आज हम लोग देखने वाले हैं वो है पहाडिया विद्रूख अंति तक बने रहीएगा आज समझेंगे हम लोग विडियो में आगाज करते हैं अज की वुडियो का सबसे पहले जानते हैं कि पहाडिया विद्रूख किसे कहते हैं तो आज से बहुत سाल पहले लगवग 1779 की बात है dane जो जार्खंड आज इस्टेट है आपका उसके साहिवगंज जीले में राजमहल तरफ एक एरिया होती थी वह है जो है वहां पर पहाड़िया जनजाती के लोग संथाल जनजाती के लोग घटवार जन जाती के लोग ज्यादा रहते थे वहीं की यह घटना है पहाड़िया विद्रो उस समय तो बिहार और जारकन साथ में था तो अब उसके 1789 की बात है तो उसके अनुसार जैसा भी हो आप उसकी कलपना कर सकते हैं तो वह चुकी एक साथ तो उसमें क्या हुआ वहां की जो पहाड़िया जन जाती के जो लोग थे उन्होंने अंग्रेजों के विरुद्र एक विद्रो किया उस विद्रो का नाम है पहाड़िया ठीक है तो उसको क्या कहा गया पहाड़िया विद्रो अब यह क्यों हुआ इसका क्या क्या कारण थे या क्या क्या और भी चीज़ें थी हम लोग इसमें ब्रिहत रूप से इसको समझेंगे साथ ही तिलकामान जी को भी बैसर नंग से आज समझेंगे लोग तो यह अस्थान इस चाहर भाखलपूर यह जो है इस पहाडिया या इस पहाडिया विद्रो का अस्थान जहें बिहार भाखलपूर लिया लेकिन यह है चार चना और यह 17009 की घटना है चार चरन थे इसमें जो प्रथम चरन था वह 1772 इस भी में हुआ और यह तब हुआ जब अंग्रेजों और भारतियों की बीच अच्छा संबंध चल रहा था हम जार्खंड की बात करते हैं जार्खंड के राजमहल की जो की साहिम गंज जीला में है और पंद्रास सिष्ट फंधे में मान सिंन इसे अपनी राजधानी वराइए इसको राजमहल को यहां जो आप जानते हैं जार्खंड लेह यह बहुत ही का यहुरी है तो यहाँ पर जो है इन पहाडियों का संथालों का और जो आप समझ सकते हैं कि घटवारों का ज्यादा से यह सब जल जाती वहां रहती थी, तो वहाँ पर अंग्रेज के साथ अच्छा संबंध था, उनके मनसबदारों से भी अच्छा संबंध था, कहीं कोई दिक्कत नहीं लेकिन एक दिन एक घटना घटती है और वही जो है पहाडिया विद्रों का प्रथम चरण बनती है कि 1772 इस भी में एक सरदार की हत्या हो जाती है सरदार पहाडिया जो जन जाती थी इसमें सरदार होते थे उस जन जाती में जो बड़ेवर लीडर होते उसको सरदार का जाता तो उसके एक पहाडिया विद्रो जो पहाडिया विद्रो हुआ उस पहाडिया जन जाती के एक सरदार की हत्या एक मनसर्दार अर्थात अंग्रेज मनसर्दार के द्वारा कर दी जाती है और वो बहुत ही निर्मा निरसंस हत्या की जाती है इस से क्या होता है इस घटना के बा से यह स्टार्ट हो याती है विद्रोह तो उसके बाद किया हुआ पहाडियां ने एक जूटता दिखाई और अंग्रेजों के विरुद विद्रोह किया जो की 1772 में इसको नाम दिया गया प्रथम चरन है ना पहाडिया विद्रोह का प्रथम चरन एक सरदार की हत्याकारन इस कौन थे रमन्ना आहिड़ी जो है इस पहाडिया विद्रोह के प्रथम चरन की नत्रित्याकरता हो गए ठीक है अब अंग्रेजा और पहाडिया पीच पाठना बंद हो गया सिर्फ सरदार की हत्याकी बाद ये बातें अब उसका ऑठाटासEE कटासोदी चली गई आता है 2778 मे जब पहाडियों को इसमें क्या किया अंग्रेजों से इसका बनना बंध हो गया तो 72 से लेके 78 तक में 6 साल होता है अब राजमहल जो उचाई पर है पहाड़ी एरिया है वहाँ पर जो आपका ये पहाडिया निवास जनजाती जो निवास करती थी वह हाइट पर होती थी ज्या वकाल होने के कारण क्या हो गया नीचे वाले में भुखमरी हो गई और जो उपर उपर के छेतर में पहाड़ों पर रहते थे उन लोगों के लिए कंद मूल फाल ये सब तुखाते थे तो उनको आराम से वह जीज मिल जाता था तो इसके बाद जब वो लोग कभी-कभी चाहा कि यहां बहुत से जन जातियां रहती है इसमें कि पहाड़िया भी है पहाड़िया भी है संथाल भी है और साथ-साथ घटवार भी है तो यह सब जन जातिया जो है निवास करती है क्यों ना इन सब को आपस में ही तोड़ दिया जाए इसमें जो पहाड़िया जन जात अगर इस पहाडिया, संथाल और घटवार इस तीनों की जो अच्छा मित्रता है अगर इस तोनों को ही आपस में तोड़ दें और पहाडिया को हम अपने मिला लें तो संथाल और घटवार फिर मेरा कुछ नहीं उखार सकेगा इसलिए क्या किया उन्होंने चाल चली और उसने गूंः किया यह जो पहारिया जण जाती थी पहारिया जंजाती के दो क 150 अब सब से टैक्स लेक्सलेनलेने का काम हो रहा था लिकें उसने क्या किया इस पहारिया को जो इसको नगत भुकतान और पैंसन देना शुरू कर दिया किसने अंग्रेज़ों नहीं यह एक तुरह से फुट डालने का काम कर रहा था कि पहाड़ियां को जो है संथाल और घटवार से तोड़ दो क्योंकि यह तीनों मिल करके एक बहुत बड़ी सकती होती थी और पहाड़िय को नगदी भुकदान और नगदी भुकतान और पैंसन देना शुरू कर दिया इस तरह का जब यह देखा तो द्रिद्रे पहाड़ियां क्या हो गया तो सांथ होने लगा क्योंकि इसको तो मिलने लगा अब भस गया कॉन संथाल और घटवार इन जन जातियों को कुछ मिलना नहीं था तो अब इस तरह से अब इन इन संथालों में और घटवारों में भी और संथुष्टी कि वावनों साविक होगी कुछ लोग जो होसियार थे वो तो समझ गए कि अंग्रेजों ने पहाडियां से दोस्ती सिर्फ इसलिए किया है कि जो है कुछ काम अभी निप्टा बने मतलब की नत्युत करता बने जगनाद देव ने इस बात को समझा और उन्होंने यह पहाडियां से ही था जगनाद देव और इन्होंने पहाडियां से कहा कि यह जो है अंग्रेज तुमको मुर्ख बना रहा है इस तरह आपस में टूटो मत सबसे पहले वारन आक अपने क्यैप्टन करूग को भेजा इस पहाड़या संथाल जुह अपस में तोड़ दो लेकिन ये लेकिन वह सचम नहीं हो पाया बाद में क्लिवलेंड आया बाद में कौन आया पहाडिया जो है अपना मजा लेने लगा कि अग्रेज उसको देने लगा आराम से पैसावसा सब कुछ फिरी कर दिया और संथाल और घटवार को दिक्कास होना सुरू किया लेकिन जो लोग होसियार थे वो समझ रहे थे कि अंग्रेज किसी का नहीं है इसके बाद जो तिसरा चलन आया पहाडिया विदो का वह 1789 यह ता मतलब यह लोगों के बीच आपस में यह चलते रहा था चावुथा चलण आया 17181 से 1782 में और यह जो है दामीन एक कोह करना कोह के नाम पर आया दामीन एक कोह एक ऐसे चिन्ह ठी जिसे जिस जमीन पर लगा दी जाती थी वह जमी महसुपूर कि रानी जो सर्वेश्वरिद थी जिन्होंने इसका विरोध किया किसका मेरी यह और अग्रेज क्या करती थी इसी के नीजी जमीन को भी दामीन एक कोष में मिला करके उसको दाल्य एक को के नाम पीचित करके उस जमीन को सरकारी जमीन बरदेती थी इसंसंड 속कों engaging раск capitalism जमात दामीन एक कोह के नाम पर जिसका विरोध महसपूर की राणी ने भी की तो अब देखिए यहां तक के यहां तक जो हुआ अभी इसमें एक बात हम छूट गया दूसरा चलंज शुट शुट में हुआ यह जो पहाड़ियों की नगदी भत्ता और उसको जो पैंसन दी गई और साथ इसको जो दूसरा व्यक्ती समझा वह तिल्का मांजी की संघतिलका मानी ने जो बाद में संथाल विद्रो यह या तिल्का आंदोलन भी उसके नाम से है तो तिल्का मांजी ने इस चीज को समझ लिया कि अंगरेज की जो फूंढ ल की नितिया है यहां भी लगा रहा है अर्थात जो पहाडिया है उसको संथाल और घटवार से अलग कर रहा है और अलग करके जो है वह अपने आप में सक्षम सक्षम हो पा रहा है खायर वारेन हैस्टिंग्स ने कुरूग को भेजा तो वह सफल नहीं हुआ लेकिन दनजाति का ही एक नितर जगननाथ देव विइसके भीरोज में अ गया और श्तितू किया और क्या धूबड़् अन राओंगर पारिया बिद्रोह किया अब मुख्य सिर्ष पर तीका माली नेश का खूल कर बिरुध किया इसका बिद्रोब खूल कर किया दूसरा चरन में अब तिलका इंड़ी द्वारा किया क्या किलिवLand पर हमला कर दिया गया क्लिवलेंड नहीं लागू किया था कि पहाडिया को जो है पहाडियों को नक्ति भष्ता दे दो उसको पैंसन देदो लगान मुक्त कर दो यह सारा चाल क्लिवलेंड का था क्लिवलेंड ही सक्सेस हुआ इसलिए तिलकामाजी द्वारा क्लिवलेंड पर हमला कर दिया और इसका कारण क्या था अंग्रेजां द्वारा फूट डालने के कारण फूट डालने में तो माहिर था फूट डालो सासन करो काम करता था वही चीज लगाया तिलकामाजी के यह जावरा पहाडिया के नाम से भी तिलकामाजी को जना जाता है और देखिए आंदोलन का प्रमुख के अंदर जो है यह वंचरी जो रथा भागलपूर को मना गया भागलपूर से वह एरिया जो राजमहल की है जो जारखंड में हो दूर है उस दूर है यहां से तो अंदोल संथाल परगना में हुआ जन आंदोलन के रूप में हुआ है ना तिलकामाजी का यह आंदोलन था इसका परसार परसार संथाल परगना में हुआ और जन आंदोलन के रूप में हुआ जारखंड में बहुत बड़ी जन जाती है संथाल की उस तरफ जो आदिवासियों से पू पुष्टता का भाव था वह अंग्रेजों के फूट डालने के कारण ही उसमें आया था और उसी को लेकर के तिलका मांजीश सामने आये थे कि लोगों ने जो है हमारे इसको तोड़ करके जो है वह अंबर सासन करना चाहती है बाद में ऐसा भी हुआ है कि वह जो पहाडिया है उसको नहीं देने लगा और संथाल को लाव देने लगा था तो इस तरह से लोग उसकी मोनोपॉली को समझ चुके थे अंग्रेज का और उनको लगा किसको बिना मारे जो है यह मानेगा नहीं इसलिए क्या क्लीवलेंड को मार दिया तीर से मतलब जखमी कर दिया बाद में क् जो तिलकामाजी का आंदोलन था इसमें साल के पत्ते का इस्तिमाल होता था और इस आंदोलन में महिलाओं ने भी बढ़ चड़कर हिस्सा लिया तो जब ऐसा हुआ तो जब क्लीवलेंड को मार दिया तो आप समझते हैं अंग्रेज का बहुत बड़े पताधिकारी को मार द तो जंगल होते तो जाके छुप गया वहां बहुत दिन तब को उसको खोज नहीं पाता था मतलब और वहां जो उसकी युद्धनिती थी वह गोरिल्ला वाली थी गोरिल्ला युद्धनिती हमने बताया है कि उसमें लोग क्या होता एक एक टेंडम आप पर वार करेगा और लेकिन अंग्रेजों का एक पूलीस अधिक्षक हुआ इसका नाम था आयर कूट क्या नाम था आयर कूट यह एक अंग्रेजी पूलीस अधिक्षक थे ति ऊनने तिलकामांजी को पक्ड़ो अभियान चला तिलकामांजी को पकड़ने का अभियान चलाकि को पकड़ो मतलब पकड़ने पर पूरा जोत यए और तुरों के पwarmयों के पास था उतना संसाधन इन लोग पैस नहीं था त skirt면 जो जो है जो इसके पास संचाधन थे वो तीर जनुसर नॉर्मल था अंग्रेज़ां के पास बंदुख वेगर अभी थी तो संचाधन की कमी भी कही ने कहीं इस पर भारी पड़ी और जो पहाड़िया जन जाती का एक सरदार था जिसका नाम था जाउरा क्या नाम था जाउरा इस जाउरा की मदद से आयरकूट की तिलकामान्जी को पकड़ लिया यह जो यह जो पहाड़िया सरदार था जाउरा इसको मालूम था जाउरा एक जो है आयर कूट पुलिस अधिक्षक को इनफॉर्मेशन दे दी तिल का मान जी की देखिए अपना ही आदमी बरबात कर देता है आप इतियास उठा करके देखिएगा ऐसे बहुत सारे करांतिकारी हुए है जिसको कि उसका अपना आदमी फसा दिया है यही हुआ ना जो उसने तो इन्होंने ही बता दिया कि राजमहल की पहाड़ी में जो है तिलका मान जी चुपा है और वहां पर जाकरके आयर कूट ने तिलका मान जी को क्या की पकड़ लिया है ना पकड़ा गया अब 1785 में पकड़ा उसको राजमहल में जारखंड में और चार ऐसा कहा जाता है कि घोड़े के साथ तिलका मान जी को बांधा गया और वहां से खीच करके उसको भागलपूर लाया गया जमीन में सिधार रहें घृते मतलब भिसाते हुए उसका बदन लहू लुहान हो गया और उस तरह उस अब अस्था में उनको भागलपूर में जो तिलका मान जी चौक है फासिद दे दी गई है ना भागलपूर में जस्ट हमसे आधा किलोमेटर वो चौक है मतलब आधा भी नहीं कहा जाए बहुत नजदिक है तो यहां यहां पर क्या हुआ कि जब लेकिन उनको लाया गया तो उनकी जो उनका जो देखने का तरीका था पूरा सरीर तो लहूलवान वक्त तक भी वो अंग्रेजों को अंग्रेजों के कभी भी उसके दास नहीं बने मतलब उन्होंने बोला हाँ ठीक अगर फासी तो फासी सही जब इतना कड़ा सजा मीला तो दरना क्या वो बाद में जो है उनको फासी पर लटका दिया गया तिलका माझी भागलपूर में ब विद्रोह करने वाला पर्थम आदिवासी सथांता से नहीं को मना यता है और जिसमें इनको मतलब की फासी से लटकाया गया उनकी महार्ज उम्र जो है महार्ज 35 वर्ष की थी मतलब 35 साल के अवस्था में जो है इनको ये मतलब आज फासी की सजा मिल गई और उन्होंने आज इसको स्विकार कर लिया तो मित्र आज हम लोगों ने पहारिया विद्रोह को सीखा साथ में जो इनके नत्रित करता तिलका मांजी थे उनको भी हमने देखा ठीक ह है कैसी लगी वीडियो को बताइए अब कमेंट बॉक्स में धन्यवाद स्वास्त्रे अपना ख्याल रखें जैहिंद